है है गाइस बत्सब आप अच्छे कर्टाओं के आप सारे अच्छे होंगे आपको एडवांस में नहीं साल की हार्दिक बदाई मेरी तरफ चे एक्छी ना गाइस थोड़ा साज मूद सलाओफ है मैसर और आप थोड़ा साज करने लगते हो आपके एच्छे रिजल्स आने लगते हैं समझें हो है तो लोगों को देखा नहीं जाता है मतलब अगर आप कुछ अच्छा करते हो ना तो लोगों को चाहिए कि आप प्रूफ दो कि आप पच्छा कर रहे हो इस इस नोट भी डन मतलब कि मैसेज तो ऐसे बहुत अब मैसेज बहुत कुछ बहुत बारा है लेकिन कल कुछ इस तरह का मैसेज आया ना इंस्टाग्राम पर मुझे पता है कि यह मुझे जो भी लोग है I don't know कौन है लेकिन जरूर यह वही होंगे जो मुझे यूटूब के थ लिया है ऐसा तो यह कहीं से भी मतलब नहीं दिखता है कि आपकी अच्छी बोडी मतलब थोड़ी बहुत बनी है तो आपने अस्ट्राइट के लिए पैसे हां पर जूटाना मुस्किल होता है और इस इस्ट्राइट लूँगा मैं अच्छी बहुत ही यार मैंने भी बहुत देखे थे यार यहां पर यूटूब यूटूब यूटूपे यार एस्ट्राइट का ये वीडियो सीडियो मैं कभी नहीं सुता थे कि सला लोग ऐसे भी मतलब बोलेंगे खेजोगी है अच्छी मेरे मेरे में प्रॉलम है कि मैं ओवर थिंक करने लगता हूं इसलिए मैं सुचा कि सेर करता हूं और जो कोई भी मतलब ऐसा कुछ सूचता है तो यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं है प्रोटीन नोर्मल डाइट में स्टूडेंट लाइफ है और उसके लिए पैसे जुटाने हैं पैसे कट्टे करने में मुश्किल हो जाता है और बात करते हो इस्टॉय दोलेंग तो उम्हाम हमें साथी कुछ होते ना जेंटिक्स होते ना में हमें इसाथी इंटेंस और भी जादे इंटर्स करो ऐसा होता है ऐसा कुछ नहीं है यार कि मतलब आप कर रहे हो मतलब आपकी अच्छी रिजल्ट्स आरे तो आपने स्ट्राइट लिया है कर मतलब कल ऐसा मेसेश देखके और गाली-वाली सही है कोई चकर नहीं है कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे थोड़्सा भी फर्क नहीं पड़ता ए कि देखता ही न於 लेकिन कल देखा मेन मैसेश डेक हैँ है मैन कोई स gonzo डाल होगा देखना अप वसमंदे ने लिखा किस तरह नहीं इसे है कि कर जो भी हो नहीं जितना बोलोगे ना मैं उतना ज्यादा महनत करो है इस रात में उसने बोला यह बात में इम दिमाग में मड़ल जुब सुबा तक था सुबब में इतना ज्यादा खतर ना क्वाला वर्काउट किया, मतलब गजब, मज़ा आगया वर्काउट एना, और कुछ वीडियो बनाया हूँ, देख लेना, इधर पर सेर कर दूँ कुछ, आज मैंने मंदे था, मैंने बैक लगाया, क्योंकि पिछले लास्ट विक में कुछ दिन वो हो गया था, तो, जो भी हो, मतलब, किसी को नहीं बोलना चाहिए, किसी को नहीं बोलना चाहिए, ऐसे, मुझे बहुत बुड़ा लगा, मतलब, पहले भी ऐसे, बहुत सारे मेसेश आते थे, गाली वाली थे, के यह है, तुँ यह है, बिहारी, दिस दाट, मैंने एक ग्णोर किया, लेकिन, मेहनत पर सवाल उप और मेद लाइटे है, तो फिर लगता है कि आल यार, थे है, तो ऩी गाहिक गाईज, अब वीडियो करो, और प्लीज, मतलब, समझऊ है यार, एना, प्लीज, जाओ, विद्यो थे, बहुत दिगए, प्लीज, मतलब, समझ हो यार, यार, थे है, गाई, प्लीज, और भीविव I'm just so thankful because when I started bodybuilding on October 8, 2002 I had no idea that I would be standing on this stage one day, winning the Mr. Olympia let alone, you know, being seven time champion when I got into this journey you know, I was you know, a little bit bitter because I didn't make it playing Division 1 basketball and I was trying to find another outlet and bodybuilding taught me how to be strong mentally, physically and emotionally through all life's challenges it taught me how it taught me how to train hard when no one's in the room when you're having a bad day through death through hardship through anything that can go wrong I always had the gym there would be days I would train by myself or with my fiancee Shree and I would be in there dying I'd be in there dying looking at those pictures in the gym of Schwarzenegger of Coleman of Haney of Dorian of everybody and I would just tell myself one more set one more rap just give it everything you've got so you can put yourself in the best position to win and that's all we can do in life people sometimes life is going to serve you up some curveballs but I challenge each and every one of you to step in that batter's box and take a damn swing just take a swing and it ain't going to always work out for you it ain't going to always work out look I just beat some incredible athletes they are some of the best athletes I've ever competed against please give them a round of applause please cause they have made this they have made this so hard but I can tell you what my faith in God my family my trainer Haney Rambon and Haney always